हेलो एवरीवन, हम कर रहे हैं क्लास टू Maths, जिसमें हम वन से लेके ट्वेल्थ तक के सारे चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम करेंगे chapter thirteen, the longest step. Longest यानी सबसे लंबा, और स्टेप यानी क्या होता है? देखो, जब हम वॉक करते हैं तो हमारा एक लेग आगे रहता है, एक पीछे रहता है, तो हमारे दोनों लेग का जो बीच का डिस्टेंस होगा वो हमारा स्टेप कहलाएगा कि हम वन स्टेप में कितना डिस्टेंस कवर कर लेते हैं, तो वो हमारा कहलाएगा कि कितना कम है कितना ज़्यादा है। ये सबका डिफरेंट डिफरेंट होता है, कोई स्लो चलता है कोई फास्ट चलता है, और ये मेनली डिपेंड करेगा स्मॉल और बिग पर। जैसे कि रैबिट है, बहुत स्मॉल एनिमल है, तो उसके जो लेग का स्टेप होगा बहुत स्मॉल होगा, और एलिफेंट है, बिग एनिमल है, जब उसके लेग का स्टेप होगा, वॉक का जब चलेगा वो, तो उसका वॉकिंग स्टेप जो होगा वो बिग होगा, लॉन्ग होगा। तो इसी पर हमारा ये चैप्टर है द लॉन्गेस्ट स्टेप। अभी और समझ में आ जाएगा, हम ये स्टोरी देखते हैं। देखो, थ्री friend, तीन दोस्त हैं, ए रैबिट यानी खरगोश, एन एलिफेंट यानी हाथी, अ डियर यानी हिरन, were playing together in a park. ये तीनों एक पार्क में खेल रहे हैं। ये डियर है, डियर बोलता है let us सी, चलो देखते हैं, who crosses the stone bridge. ये एक ब्रिज है जो स्टोन का है यानी पत्थर का बना हुआ है। तो डियर बोल रहा है कि चलो हम एक गेम खेलते हैं कि कौन इस स्टोन के ब्रिज को सबसे पहले पार करेगा या क्रॉस करेगा। तभी एलिफेंट बोलता है but both of you run fast, तुम दोनों तो बहुत तेज दौड़ते हो। मतलब हाथी बोल रहा है एलिफेंट डियर और रैबिट से कि तुम दोनों बहुत फास्ट दौड़ते हो, एंड आई मूव स्लोली, और मैं बहुत धीरे धीरे चलता हूँ। I know, मैं जानता हूँ, that one of you would cross the bridge first, कि तुम दोनों में से ही कोई सबसे पहले ब्रिज क्रॉस कर लेगा। I do not want to play the game, इसलिए मैं ये गेम नहीं खेलना चाहता। Don't worry, let's make a rule. तब ये रैबिट बोलता है तुम चिंता मत करो, डोंट वरी, चिंता मत करो, लेट्स मेक अ रूल, हम एक रूल बनाते हैं। वी विल नॉट रन, कि हम दौड़ेंगे नहीं, वी विल वॉक, हम केवल चलेंगे, वॉक करेंगे। Yes it will be fun, तो बोलता है रैबिट हाँ इसमें बहुत मज़ा आएगा। दे स्टार्टेड द गेम, वो तीनों गेम स्टार्ट कर देते हैं। सरप्राइजिंगली भी हैरानी की बात क्या है, देखो एट द एंड, गेम के एंड में द एलिफेंट वॉन, हाथी जीत जाता है। अब देखो हाथी तो बोल रहा था मैं हार जाऊंगा यदि हम दौड़ लगाएंगे तो, यदि हम रन लगा करके ब्रिज क्रॉस करेंगे तो मैं हार जाऊंगा। तब उसने कहा था कि नहीं हम वॉक करते हुए करेंगे, तब देखो एलिफेंट ही जीत जाता है। ऐसा क्यों होता है? Can you tell why the elephant won? क्या तुम बता सकते हो कि हाथी क्यों जीता?
देखो, हाथी जीता है, यस हाथी जीता है because elephant takes the largest step क्योंकि हाथी एलिफेंट जो होता है ना, वो लॉन्गेस्ट स्टेप लेते हुए वॉक करता है। क्योंकि एलिफेंट एक बिग एनिमल है, उसके जो लेग होते हैं वो लार्ज होते हैं बड़े बड़े लॉन्ग होते हैं ना। और जब वो चलता है तो उसके दो जो लेग हैं, टू लेग के बीच का जो डिस्टेंस है, यानी स्टेप है, वो लॉन्ग होता है। तो इसीलिए हाथी जीत गया। Who takes the biggest step किसने सबसे बिगेस्ट स्टेप लिए? यानी कि वही टू लेग के बीच का जो डिस्टेंस है वॉक करते समय। तो एलिफेंट ने लिए थे। एक्ट आउट दिस स्टोरी अब क्या करना है? आपको ये स्टोरी को एक्ट करना है, यानी प्ले करना है। आप अपने friend सर्किल में, दोस्तों के साथ में कोई एलिफेंट बनना, कोई रैबिट कोई डियर या जो भी आपको पसंद हो तो इस तरह से बन जाना और फिर चलना आप। तो सभी की स्पीड चलने की जो होती है वो डिफरेंट डिफरेंट होती है। कोई बहुत तेज़ चलता है, कोई बहुत स्लो चलता है, तब आप देखेंगे कि आपके जो दोनों लेग के बीच का जो डिस्टेंस यानी स्टेप है वो कम ज़्यादा होगा। तो आपको इसमें मज़ा आएगा और आप स्टेप्स जो स्मॉल है, लॉन्ग है, वो भी समझ जाओगे तो आप ये स्टोरी कर सकते हो। अब देखो ये एक एक्टिविटी है, इस एक्टिविटी में क्या है, ये एक गर्ल यहाँ है, एक गर्ल यहाँ है। अब ये बोल रही है आई सिट here मैं यहाँ बैठती हूँ I will find out और पता करती हूँ how far my friend is sitting कि ये मेरी friend जो है वो कितनी दूर बैठी है। तभी इसके लिए क्या करेगी देखो, make a group of three four friends, तीन या चार फ्रेंड्स का एक ग्रुप बनाओ। Find out by drawing lines whose step is the longest. तो आपको क्या करना है, थ्री फोर फ्रेंड्स का ग्रुप बनाना है फ्रेंड्स के साथ में और आपको ड्राइंग की लाइंस, ड्राइंग की लाइंस के द्वारा बताना है कि किसका स्टेप जो है वो लॉन्गेस्ट है। देखो अब जब ये कैसे बताएगी कि मेरी friend कितनी दूर है, ये यहाँ से यहाँ तक चल के आएगी, ठीक है, तब ये राइट लेग आगे लेगी, ठीक है, फिर लेफ्ट लेगी, तब इसके दोनों लेग का जो डिस्टेंस होगा वो इसका स्टेप कहलाएगा। वन स्टेप ऐसे ही ये फिर सेकंड करेगी तो one step, two step, three step, तो इस तरह से ये friend इसकी सपोज फोर स्टेप पर डिस्टेंस पर है, ठीक है। ऐसे ही आप जब बहुत सारे फ्रेंड्स के साथ में खेलोगे तो आप सबका डिस्टेंस देखोगे कि सबके स्टेप्स जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट आएंगे। तो ये आपको ड्राइंग की लाइंस के द्वारा पता करना है, ठीक है। आप एक पेपर लोगे, प्लेन पेपर चार्ट, उस पर आप थ्री फोर फ्रेंड्स ग्रुप बना सकते हो और उसमें आप ड्राइंग की लाइन के द्वारा फिर उनको डिस्टेंस मेजरमेंट करना कि ये फर्स्ट स्टेप, ये सेकंड स्टेप। तो इसमें आपको बहुत अच्छा लगेगा। और लाइंस, लाइंस हम अपने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ चुके हैं, मैंने आपको बताई थी, उसमें स्टैंडर्ड लाइन होती है, स्लीपिंग लाइन होती है, है ना, तो वही लाइंस है। अब देखो क्या है, find the distance between The door and any window of your class. अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि आपका क्लास जो है, स्कूल का जो क्लास है, उसमें डोर, दरवाज़ा और विंडो यानी खिड़की, तो इन दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस है वो बताना है स्टेप के द्वारा। तो ये आप बता पाओगे। The black board and where you are sitting, और क्लास में ब्लैक बोर्ड होगा और जहाँ पर आप बैठते हो तो वो डिस्टेंस भी आप बताओगे यहाँ पर, ठीक है। तो आप ये डायग्राम इसे देख रहे हो ना, इसमें किस तरह से देखो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस आप मेजरमेंट कर पाओगे ना। आपको वॉक करते हुए जाना है, जैसे आप डोर से विंडो तक वॉक करते हुए जाओगे और अपने वॉकिंग के स्टेप काउंट करना कितने हैं तो आप लिख देना। ऐसे ही ब्लैक बोर्ड से जहां आप बैठे हो वहां से ब्लैक बोर्ड तक जाओगे और अपने वॉकिंग के स्टेप काउंट करोगे तो वो आप लिख देना। तो ये आपके दोनों क्वेश्चंस हो जाएंगे। Hand और Fingers, देखो अभी हमने पहले पढ़ा है कि हमको वॉकिंग स्टेप के द्वारा डिस्टेंस मेजरमेंट करना है। अब हमें अपने Hand और Fingers के द्वारा मेजरमेंट करना है। ये बॉय है जिसका नाम है Rajat, wants to find out the length of a few things using his hand span. Hand span क्या होता है? ये देखो हम इस तरह से अपना हाथ रख लेते हैं ना, वो कहलाता है Hand span. तो ये रजत जो है ना, इसके पास ये कुछ चीज़ें देख रहे हो, ये बैट है, ये टेबल है, ये मैच बॉक्स है, ये पेंसिल है, शार्पनर, इरेजर। तो ये इन सभी को मेजरमेंट कर रहा है अपने Hand span के द्वारा। तो these are shown in the picture, ये इस पिक्चर में दिखा दिया है। अब ये हमसे पूछ रहे हैं can he use a hand span to find the length of all these things. क्या रजत इन सभी चीज़ों का मेजरमेंट वो अपने Hand span से कर सकता है क्या? तो देखो बैट है वो तो बड़ा है, लॉन्ग है, तो ये Hand span से मेजरमेंट कर पाएगा। पेंसिल भी यदि लॉन्ग है तो कर लेगा, टेबल भी कर लेगा Hand span से, बट ये जो इरेजर है, शार्पनर है, मैच बॉक्स, ये Hand span से नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि Hand span का जो डिस्टेंस है वो ज़्यादा है और ये बहुत स्मॉल चीज़ें हैं तो इनसे नहीं करेगा। तो इनसे इन्हें वो कैसे करेगा? इन्हें वो Fingers के द्वारा करेगा। सपोज हमने यहाँ पेंसिल रख दी, पेंसिल पर हम अपने Fingers रखेंगे तो one finger, two finger, three, four, तो उस तरह से हम इनका डिस्टेंस मेजरमेंट कर सकते हैं कि ये कितनी बड़ी है, कितनी स्मॉल है। तो आपको समझ में आ गया, बैट का, टेबल का Hand span के द्वारा हो जाएगा, पेंसिल का, शार्पनर, इरेजर, मैच बॉक्स का Fingers के द्वारा होगा। तो अभी तक हमने क्या सीखा? हमने वॉकिंग स्टेप के द्वारा डिस्टेंस, जब डिस्टेंस ज़्यादा है तो हम वॉकिंग स्टेप के द्वारा कर लेंगे, और जब कोई चीज़ स्मॉल है, हमारे Hand स्पैन से बड़ी है तो हम Hand स्पैन के द्वारा कर लेंगे, और कोई चीज़ बहुत ही छोटी है तो हम Fingers के द्वारा मेजरमेंट कर लेंगे। अब क्या है देखो, which things around you are less than your hand span, name them. यहाँ कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो Hand स्पैन से मेजरमेंट नहीं होंगी, उनके नाम बताओ। तो देखो इरेजर, पेंसिल, मैच बॉक्स, ये Hand स्पैन से नहीं होंगी, ये फिंगर से हो जाएगी। और पेंसिल यदि स्मॉल है तो फिंगर से हो जाएगी, यदि लार्ज है, बड़ी है तो Hand स्पैन से कर सकते हैं। जैसे वन, वन Hand स्पैन हमारी पेंसिल हो सकती है। अब क्या है देखो, what would you use to find the length of those things. इन सभी चीज़ों का मेज़रमेंट आप किन चीज़ों से कर सकते हो, तो हम इनका मेज़रमेंट स्केल से कर सकते हैं, फिंगर से कर सकते हैं। एक अदर एक्टिविटी है make a mud house. Mud यानी मिट्टी, मिट्टी का घर बनाना है। See whose mud house is higher. देखो ये एक गर्ल है, ये एक बॉय है, इन्होंने mud house बनाया है मिट्टी का, एक ये है, एक ये है। तो आपको बताना कि इसमें से किसका सबसे हायर है, यानी हायर यानी ऊंचा होता है, हाइट किसकी ज़्यादा है। You can use your fingers to find how high your mud house is. आपको इसका हाइट देखने के लिए अपनी Fingers को यूज़ करना है। ये फिंगर ये लड़की कर रही है, देखो इसने दोनों हाथ की Fingers यूज़ कर रखी हैं। तो ये मेज़रमेंट हम Fingers के थ्रू करेंगे, यानी हमारा कितना फिंगर, यानी वन टू थ्री फोर, तो वन Hand में हमारे इसने ये, इसने थंब भी यूज़ किया है, ठीक है। तो हमारी कितनी हो गई, मेनली तो ये फिंगर से करेगी, थंब तो दूर रहेगा, तो four finger, four finger, eight finger ये इतना हो गया, और आगे कितना फिंगर होगा, तो इस तरह से ये मेजरमेंट करके बता पाएगी। तो अभी हमको बताना है who made the highest mud house. तो फिंगर से मेजरमेंट करना है कि इसमें से किसका हाउस सबसे बड़ा है, हाईएस्ट है यानी लंबा है। तो देखो ये गर्ल जो है ना, इसका mud house सबसे लंबा है। Whose mud house is the smallest, और किसका सबसे स्मॉलेस्ट है, स्मॉलेस्ट यानी सबसे छोटा, तो ये जो बॉय है इसका सबसे स्मॉलेस्ट है। मेजरमेंट करना आपको आ गया है, Fingers के थ्रू मेजरमेंट करेंगे। मेक अ गैस, आपको अनुमान लगाना है। आप यहाँ दो ट्री देख रहे हो, ये है coconut ट्री, ये लॉन्ग है, ये स्मॉल है। तो see those two coconut tree, ये दो coconut ट्री देखो। If the bigger tree is six metres high, ये जो बिग वाला है, सपोज ये जो ट्री है वो सिक्स मीटर हाई है, यानी सिक्स मीटर ऊंचा है। About how high is the smaller tree, तो बताओ ये स्मॉल वाला ट्री कितना मीटर हाई पर होगा। तो आप इस ड्राइंग के थ्रू देख रहे हो कि ये जो स्मॉल वाला ट्री है वो इस वाले ट्री का हाफ दिख रहा है हमको, ठीक है, एक अनुमान के द्वारा, गैस के द्वारा कि ये ट्री से ये हाफ हो गया है। तो जब ये वाला सिक्स मीटर हाई है तो सिक्स का हाफ हो जाएगा थ्री, तो हम इसका निकाल देंगे ये थ्री मीटर्स हाई है। Check your guess, guess the length और height of the things show below, find the length to check your answer. देखो ये आप यहाँ पर कुछ चीज़ें देख रहे हो, आपको क्या करना है, सबसे पहले ये ग्लास है, ये माई गैस यानी आप जो अनुमान लगाओगे और माई रिजल्ट यानी आप जो करके देखोगे। तो आप अनुमान लगाओ कि ये ग्लास है वो कितने फिंगर्स लॉन्ग है, हाई पर है। आपको ये मेजरमेंट फिंगर से करना है, स्मॉल चीज़ है तो फिंगर से कर पाओगे, तो आप फिंगर से करोगे, कितने फिंगर से, सब आप इसके ऊपर अपना हाथ फिंगर्स रखोगे तो सपोज ये कितना फिंगर है, ये फोर फिंगर है, फाइव फिंगर है, एट फिंगर है, तो आप वो अनुमान लगा दोगे और फिर आपके पास जो ग्लास होगा उसको फिंगर से मेजरमेंट करना, तो जितना आएगा वो आप यहाँ लिखना। ऐसी ही बकेट है, बकेट लंबी होती है, लॉन्ग है, तो हम उसे हैंड स्पैन से करेंगे, तो ये कितना हैंड स्पैन है, ये टू हैंड स्पैन है, थ्री हैंड स्पैन है, आप अनुमान लगाओ, फिर यहाँ लिखो और फिर आप करके देखोगे कितना है तो आप यहाँ लिखोगे। ऐसे ही आपका हैंड है, योर हैंड, इसको मेजरमेंट करना है आपको मैच स्टिक से, यानी कि जो माचिस की स्टिक होती है ना, जिससे आप दीपक जलाते हो, तो देखो उससे आप करोगे अपने हैंड को तो कितना मैच स्टिक आता है। सपोज आपका ये जो है वो टेन मैच स्टिक्स है, फिर आप करके देखोगे तो कितना है। टीचर्स टेबल, टीचर की टेबल है, मैथ टेक्स्ट बुक, आपकी जो मैथ की टेक्स्ट बुक होगी उससे आपको इसको मेजरमेंट करना है, ये कितना लॉन्ग है, ठीक है, कितना टेबल आएगा। देखो कैसे, या मैथ आप इसका मैथ की टेक्स्ट बुक रखोगे तो सपोज ये three text book, four text book, तो आप एक ही टेक्स्ट बुक को रखोगे, फिर उसके बाद दूसरी, फिर तीसरी, तो उससे आपको मालूम पड़ जाएगा। फिर आप करके देखोगे तो जितना आएगा वो, तो ये आपको करके देखना है। जैसे कि ये नोज़ है, नोज़ को फिंगर से मेजरमेंट करोगे, फिर आप ये अनुमान लगाओगे और यहाँ पर जो करके देखोगे वो वाला। ऐसे ये वाटर बॉटल है, उसको भी यहाँ आपका जो अनुमान लगा रहे हो वो, और यहाँ जो एक्यूरेट है वो। ऐसे योर हेयर, हेयर का भी आपको करना है, हैंड स्पैन से करना है। तो बस आपको ये देखना है कि जैसे ग्लास को फिंगर से करना है, बकेट को हैंड स्पैन से करना है, हैंड को मैच स्टिक से करना है, टेबल को मैथ टेक्स्ट बुक से करना है। तो कहने का मतलब है कि इससे आप क्या है डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के साथ मेजरमेंट करना सीख जाओगे और आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। इसके अलावा एक ये चीज़ और है, देखो यहाँ पर क्या है, ये आपकी स्कूल टीचर हैं, ये स्टूडेंट हैं, तो how long is madam's plate, ये जो मैडम की प्लेट यानी ये है चोटी, तो ये कितनी लॉन्ग है, आप ये चोटी देख रहे हो, इसमें ये जो, जो एक वन डिस्टेंस रहता है ये एक प्लेट कहलाता है, ठीक है। तो ये one plate, two plate, three plate, इस तरह से आपको बताना है कि मैडम की चोटी कितनी प्लेट्स लंबी है, तो आप ये काउंट कर लो और आप बता सकते हो। तो ये आप अपने ऊपर कर लोगे और आप प्रैक्टिस कर लोगे। कैट्स फूड, रैट और मिल्क, ये कैट है, इसको भूख लग रही है।
कैट रैट भी खाती है और ये मिल्क दूध भी पीती है। तो अब देखो ये एक हाउस है, तो अब क्या है? Use your fingers to find out the distance between the rat and the milk. तो हमको फिंगर से बताना है कि ये रैट और मिल्क के बीच में कितना डिस्टेंस है। तो हम इनके बीच में फिंगर्स रख के काउंट करेंगे, वन फिंगर टू फिंगर, ठीक है। तो हमने देखा कि हमारी डिस्टेंस फाइव फिंगर्स, तो हम यहाँ फाइव लिख देंगे। How far is the cat from the rat? ये जो कैट है वो रैट से कितना डिस्टेंस पर है। तो हमें ये फिंगर से मेजरमेंट करना है। हम फिंगर रखेंगे, हमने पहले फोर डिस्टेंस ज़्यादा है तो हम फोर फिंगर्स रखेंगे, अगेन फोर रखेंगे। तो करते हुए हम देखते हैं कितना फिंगर डिस्टेंस है, ये है फोर्टीन फिंगर्स डिस्टेंस पर है। अब देखो नीचे को क्या क्वेश्चन है आगे। How far is the cat from the milk? अब ये कैट मिल्क से कितना डिस्टेंस पर है, हमें वही फिंगर से मेजरमेंट करना है। तो हम मेजरमेंट करके देखेंगे, ये आता है ट्वेल्व फिंगर्स डिस्टेंस पर। What will the cat reach first? Cat किसके पास पहले पहुंचेगी, the rat और the milk? Rat के पास या मिल्क के पास? रैट और कैट के बीच का डिस्टेंस है फोर्टीन फिंगर, मिल्क और कैट के बीच का डिस्टेंस है ट्वेल्व फिंगर। तो ये वाला डिस्टेंस जो ट्वेल्व फिंगर है वो कम है, तो कैट पहले मिल्क के पास आ जाएगी और ये मिल्क पी लेगी। अब क्या है, can the rat save itself? क्या ये रैट जब कैट इसको खाने के लिए आएगी तो ये अपने आप को बचा सकता है? हाउ, कैसे बचाएगा? देखो आप ये हट बनी हुई देख रहे हो, जब ये कैट आएगी रैट को खाने के लिए तो रैट फटाफट दौड़कर इस घर में छुप जाएगा, क्योंकि यहाँ घर है इसका। अब क्या है देखो, tell a story using this picture. इस पिक्चर को देख करके आपको स्टोरी बना सकते हो। और क्या है देखो, how long is the rat's tail? अभी जो रैट है इसकी टेल कितनी लंबी है ये भी हमको फिंगर से नाप के बताना है। तो हम इसकी टेल को मेजरमेंट कर लेंगे फिंगर से, तो हम देखेंगे कि इसकी जो टेल है वो इलेवन फिंगर्स लॉन्ग है। Who has longer whiskers, the rat और द कैट? देखो विस्कर्स होती है मूंछ, तो आप देख रहे हो रैट के भी विस्कर्स हैं और कैट के भी विस्कर्स हैं, ठीक है। तो आपने देखा है कि किसके फिंग किसके विस्कर्स बड़े हैं, तो आप देख रहे हो कि जो कैट के विस्कर्स हैं जो बड़े दिख रहे हैं, रैट के तो स्मॉल हैं, तो हम यहाँ लिख देंगे कैट के विस्कर्स जो हैं वो लॉन्गर हैं। मेज़र एंड draw, हमको यहाँ मेजरमेंट करना है और उसको draw भी करना है। देखो कैसे, ये एक आंट है और ये एक मंकी है जो एक ट्री की ब्रांच पर खड़ा हुआ है। अब क्या है देखो, draw a leaf two fingers away from the stone. अब देखो आपको ये स्टोन दिख रहा है, तो आपको क्या करना है, इस स्टोन से टू फिंगर डिस्टेंस पर एक लीफ बना देनी है। तो हम स्टोन से टू फिंगर्स मेजरमेंट करेंगे और यहाँ एक लीफ बना देंगे ग्रीन कलर की। अब क्या है, draw a banana five matchsticks away from the monkey. ये मंकी देख रहे हो, अब हम एक मैच स्टिक्स लेंगे, मैच स्टिक से हम फाइव टाइम्स इसको आगे बढ़ाएंगे और वहाँ पर हम एक बनाना draw कर देंगे। Draw a kite seven fingers away from the stone. अब सेवन फिंगर्स, तो ये स्टोन है, स्टोन से हम सेवन फिंगर्स डिस्टेंस आगे ले जाएंगे और हम यहाँ पर एक काइट बना देंगे। Draw a bird four fingers away from the banana. हमने यहाँ ये बनाना बनाया है, बनाना से हम फोर फिंगर्स आगे करेंगे और वहाँ पर हम एक बर्ड बना देंगे। Draw yourself anywhere on the page, find how far you are from the monkey's nose. अब हम इसमें से कहीं अपने आप को draw कर देते हैं। सपोज हमने अपने आप को यहाँ पर draw कर दिया। अब हमें बताना है कि हमें मंकी की जो नोज से है हमारा डिस्टेंस कितना है। तो हम इस डिस्टेंस को मेजरमेंट कर लेते हैं, फिंगर से कर लेते हैं, तो हमारा ये कितना डिस्टेंस आ जाएगा। सपोज हमारा जो मंकी की नोज से जो है वो फाइव फिंगर्स डिस्टेंस पर है। Is that so? क्या ऐसा है? Sanju and her friends were trying to find out the length of your different body parts. Here is what they find out. देखो संजय और उसके जो फ्रेंड्स हैं ये क्या कर रहे हैं, अपने बॉडी पार्ट्स का मेजरमेंट कर रहे हैं। तो देखो ये बॉय है, ये क्या बोलता है, my face is about one hand span long. ये अपने फेस पर हैंड स्पैन करके मेजरमेंट कर रहा है, तो बोल रहा है मेरा जो फेस है वो वन हैंड स्पैन लंबा है। अब ये बॉय क्या बोला, my arm is not as long as my leg. ये बोल रहा है कि मेरा जो आर्म है वो मेरे लेग की तरह लंबा नहीं है, जो आर्म है वो लेग से स्मॉल है। अब ये गर्ल क्या बोल रही है, my forehead is about four finger wide. ये बोल रही है मेरा जो फोर हेड है वो मेरी फोर फिंगर्स के बराबर है। Do you agree with what they said? क्या आप इनसे एग्री हो कि ये जो बोल रहे हैं? तो यस ऐसा है। Check how many of your friends है। अब हमें चेक करना है a face one hand span long. क्या हमारा जो फेस जो होता है वो सभी का वन हैंड स्पैन लॉन्ग होता है? ऑलमोस्ट जो है वो सभी का जो फेस होता है वो वन हैंड स्पैन होता है, रेयर ही होता है जो किसी का नहीं होता। तो हम इसमें लिख देंगे ऑल ऑफ माई फ्रेंड्स, जो फेस है वो वन हैंड स्पैन लॉन्ग होता है। The arm as long as the leg, जो आर्म है वो क्या लेग के बराबर होती है? तो No, किसी की भी ऐसी बराबर नहीं होगी। अब forehead four fingers wide, जो फोर हेड है वो फोर Fingers होता है। हाँ, ये फोर ही होता है ऑल ऑफ my friends में, किसी किसी में ये थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है। Can you can try and measure other body parts with your fingers and write their lengths. Your nose, आपके जो नोज़ है वो कितने Fingers है, तो हम लिख देंगे हमारी नोज़ जो है वो थ्री Fingers है, किसी की फोर होगी। Your ear is fingers long, हमारा जो ईयर है वो कितना है, वो थ्री Fingers हो गया।
इसी के साथ में हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। Thank you so much.